हलो एविवन, आज हम आपको लिये चलते हैं अल्मोडा अल्मोडा उत्राखन का एक बहुत ही मनोरम पुराना शहर है यह एतिहासिक शहर अपने भीतर बहुत बड़ा इतिहास संजोए हुए है अल्मोडा शहर की बात अपने अगले किसी व्लॉग में करेंगे आज हम बात करेंगे अल्मोडा से बाड़ी चीना जाने वाले रूट पर पढ़ने वाले लॉक उडियार की लॉक उडियार वह स्थान है जहां आधिकाल में मानव अपनी रात गुजारता था यह वो उडियार है जहां आपदा के समय यह लोग शरण लेते थे अल्मोडा से 16 किलोमेटर दूर और चिताई मंदे से करीब 5 किलोमेटर दूर स्थे लॉक उडियार सुयाल नदी के किनारे बहुत ही मनुरम स्थान पर यह गुफा है उडियार कुमावनी भाषा में गुफा को कहा जाता है प्राचीन काल में जब मानुव मकान बनाना नहीं जानता था तब वह इन गुफाओं में ही शरण लेता था अल्मोरा से पिथोरगर जाने वाले इस रोड पर अभी कुछ ही सलानी से देखने यहां आते हैं हलांकि अभी इसके बारे में कम ही लोगों को पता है बताया जाता है कि 1963 में इस पेंटिंग रॉक शेल्टर्स की खोश डॉक्टर MP जोशी ने की थी कई तथ्यों में इसकी खोश 1968 में भी बताये गई है कहा जाता है कि काफी लंबे समय तक आदी मानवी स्थान पे रहते हुई उन्होंने स्वभाविक कला का प्रदर्शन यहां चित्र बना कर किया जिस समय इस गुफा की खोश हुई यहां दृत्य करते हुए 34 मानवों की चित्र गिने गए एक टोली में करीब 28 आदमी भी गिने गए थे लेकिन समय के साथ साथ अब यहां सब धुन्दे पढ़ चुके हैं इनमें कई चित्र शिकार करने की भी थे इस चित्र यहां चित्र गेरू, सफेज, गुलाबी और काले रंगों से बने हैं अब दुन्दे पढ़ चुके इन चित्रों के कुछ चाया ही यहां पर नजर आती है अब दुन्दे अब पर चुके इन चित्र लागने के बने हैं नमस्कार दोस्तों अलमोडा के लखू डियार में इस वक्त हम हैं आप देख सकते हैं यह लखू डियार है मानव आदिकाल में जब मानव के पास छत नहीं होती थी वो घर बनाना नहीं जानते थे उस वक्त में कहा जाता है कि वो इसी तरह की गुफाओं में रहते थे उडियार चूंकि एक कुमावनी सब्द है लखू डियार उससे बना हुआ है लखू इसका नाम क्यों पड़ा है यह तो हमें नहीं पता लेकिन इतना जरूर है कि लखू डियार जो है यह कुमावनी करने में जिस जो हाला कि अब काफी धूमिल से पड़ गए हैं काफी समय के साथ साथ लेकिन फिर भी उनकी चाया इन में है और काफी अश्चरी होता है कि उस वक्त पर आदमी इतला उपर जाकर कि किस तरह से लिखता था जहां जहां अभी हम चड़ नहीं पा रहे हैं यह हो यह उड है नदी के समीप हमें दिखाई गे रहा है नीचे नदी बह रहे है चील का जंगल के पार जो है नदी बह रही है वहां पर ये उड हमकी पानी की भी माना only की एक बहुत बड़ी जरुरत है पानी तो उसकी जरुरत इसनदी से पूरी हुआ करती कि यहां दो रहते होंगे इसमें यह जो है पूरात्त्त्त्त विभाग इसकी देख रिक करता है कुछ कुछ रैलिंग्स उनुन्हें निर्मित की है अपर देख सकते हैं कुछ रैलिंग्स बनाई हैं यह बहुत बढ़ा तो नहीं कह सकते लेकिन एक उडियार है कि छीच्छा कि मानव अपना च्छत नहीं होती थी तो अपना सर छिपाने के लिए आपदा के समय में वो सब इसके कामाता था पत्थर की बनीवी एक केव है काफी मजबूत पत्थर इसमें लगा हुआ है अधिकाल से जो अभी तक इसी तरह से संदक्षित है और पुरा तक विभाग अब इस से भी अनुरोद करेंगे कि वह इस तरह का कुछ भी नहीं करें जिससे इस जो हमारी एत्यासिक विरासत है इसको कोई नुकसान पहुंचे है आप आ सकते हैं लगू उट्यार देखने के लिए यह उडियार आ गुल चिताई गुलू मंदीर से 5-6 किलूमेटर दूर है बाली यहां पर जंगल में चुकी स्थित है तो वहां पर बोल लगे हुए है पुराते तो भी वहां ने बोल लगा रखे है वहां पर आप उससे जानकारी ले सकते हैं कि यहां पर किस तरह से पहुंचा जाएगा तो कुल मिलाकर बहुत दरसनी इस ताल है काफी अच्छा यहां से व्यू दिखाई देता है और जो भी है कुल मिलाकर आधिकाल में मानव इस जगह पर रहते हुए आए हैं मैं मैं नाम मैंग भारदवाची देरदून से अच्छा लगा है पुम लोग तो रास्ते से यहां से जा रहे थे तो हमारे रावर भाई हैं उन्हें ने बता कि एक बार देख कि आ जाई है हम लोग यहां पड़ा की प्राकति आपताओं के टाइम पे जब लोग यहां पना लेते थे थे उन्होंने जो बित्तियां बनाई कि इसका थोड़ा सरचन करना चाहिए जिस तरह से लोगों ने आपके लिए और यह तो आने चित्र थे वह तो ज़्यादा देखने देखने देख सकता है इसे नुपसान पहुचाने वालों को दन दिया जाए दोस्तों आज का यह सफर यही समाप्त करते हैं आपको हमारा यह व्लॉग कैसा लगा क्रिप्या कॉमेंट करके जानकारी जरूर दें यदि आपको यह व्लॉग पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक यू